लोग मोहब्बत में जान दे देते हैं और जान ले भी लेते हैं, ये सुना तो था, लेकिन यहाँ एक छात्र ने ही अपनी प्रेमिका का खून कर खुद को गोली मार ली। नमस्कार, आप देख रहे हैं वीओपी हिंदी और मैं हूं आपके साथ नेहा आनंद। ग्रेटर नोएडा की एक यूनिवर्सिटी से बड़ी खबर सामने आ रही है कि एक 21 साल के छात्र ने छात्रा को गोली मार के उसकी हत्या कर दी और खुद की भी जान ले ली। साथ ही इस वाक्य की वीडियो रिकॉर्ड करी। छात्र को गोली मारने के बाद करीब 25 मिनट तक छात्र वीडियो बनाता रहा। वीडियो में देखा गया कि पहले वो दोनों एक दूसरे से बात करते हैं, फिर एक दूसरे को गले लगाते हैं। उसके बाद छात्र छात्रा को गोली मार के अपनी छात्रावास के कमरे में चला जाता है और वहां खुदकुशी कर लेता है। ग्रेटर नोएडा की शिव नादर यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्र का नाम अनुज और छात्रा का नाम स्नेहा बताया जा रहा है। पुलिस की रिपोर्ट के अनुसार छात्रा को गोली लगने के बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। और अनुज की खुदकुशी करने के बाद ये बात सामने आई कि उसे लास्ट स्टेज कैंसर था। रिपोर्ट की माने तो अनुज और स्नेहा एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, मगर कुछ वक्त पहले ही अलग हो गए थे। छात्र स्नेहा चौरसिया कानपुर की रहने वाली थी और अनुज अमरोहा का। दोनों की मुलाकात शिव नादर यूनिवर्सिटी में हुई थी, जहां वो सेम कोर्स कर रहे थे। अनुज की जिंदगी के कुछ ही दिन बाकी थे, लेकिन उसने अपनी प्रेमिका को गोली मार खुदकुशी कर ली और इसकी वजह अपने साथ ले गया। क्या मोहब्बत में कोई उसी की जान ले सकता है जिससे वो बेहद प्यार करता हो? देश दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए वीओपी हिंदी। अगर आपने अभी तक वीओपी हिंदी को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय रखिए।